सुन्दर साजी गीता दर्शनम गीता को जब हम पढ़ते हैं जन मानस में यही जाना जाता है कि धर्म ख्षेत्र कुरुक ख्षेत्र के अंदर अर्जुन को विशाद होता है वहमो ग्रस्त होता है योगिश्वर स्रीकृष्ण अर्जुन को गीता का उपदेश देते हैं और वह धर्म युद्ध के लिए प्रवित्त हो जाता है 90 प्रतिशत से अधिक गीता कार गीता का मूल संदेश केवल निश्काम योग लेते हैं योगेश्वर स्रीकृष्ण ने अर्जुन को यही कहा था कि तू सुख दुख हान ये लाब सभी जिन्ताओं को छोड़ करके निश्काम भाव से कर्म कर लेकिन यदि कोई गहरी दृष्टि से गीता को अवलोकन करे तो गीता में कई अध्यायों में अनेक प्रकार के विरोधा भाज दिखाई देते हैं जैसे एक तरफ योगेश्वर स्रीकृष्ण कहते हैं कि बहुनी में वितितानी जन्मानी तवचा आरजुनाहा कि मेरे तेरी तरह अनेक जन्म हो चुके हैं लेकिन दूसरे अध्याय में योगेश्वर स्रीकृष्ण कहते हैं कि जहां पहुंच कर वापिस नहीं लोटना पड़ता वह मेरा परमधाम है यह बात बड़ी असंगत सी लगती है कि एक तरफ कहा जा रहा है कि मेरे अनेक जन्म होते हैं दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि मेरा धाम परमधाम है जहां पहुँचकर कोई भवसागर में नहीं लोड़ता। इसी प्रकार गीता के अंतिम अध्याय में योगेश्वर्स रिकृष्ण कहते हैं कि तमेव शरणम गच्छ सरु भावेन भारता कि है अर्जुन तू सब कुछ छोड़ करके उस परमात्मा की शरण में जा लेकिन उससे दो या तीन श्लोग पहले योगेश्वर्स कि तू सब कुछ छोड़ और मेरी शरण में आजा इन सब बातों को देखते हैं तो लगता है कि कहीं बहुत बड़ा विरोधा भास है एक तरफ कहा जा रहा है कि तू उसकी शरण में जा फिर कह रहे हैं कि मेरी शरण में जा एक तरफ कहते हैं कि मेरा दाम ऐसा है जहां से को आखिर इसका रहसे क्या है इसका रहसे केवल तार्तम मानी के परिपेक्ष में ही मिल सकता है योगेश्वर स्री कृष्ण के अंदर दो पुरुष बोल रही है एक योगेश्वर स्री कृष्ण है जो बेकुंट धारी विश्णू के अवतार है और दूसरा है अक्षर का आवेश जब यही योगेश्वर स्रीकृष्ण अपने स्रीकृष्ण के भाव से बोलते हैं अपने जीव भाव से बोलते हैं तो कहते हैं कि तू उस अक्षर ब्रह्मा की छरण में जा लेकिन वही योगेश्वर स्रीकृष्ण जब अक्षर के आवेश में उस ब्राम्मी अवस्था को प्राप्त हो जाते हैं ब्राम्मी अवस्था उस साधर्मे में पहुंच जाते हैं तब ब्रह्म्ह स्वरूप हो करके वो अर्जुन से कहते हैं कि तू मेरी शरण में आ इस प्रकार की अनेक बाते हैं गीता के अंदर प्रक्रती का बनन आता है कि जब प्रले होती है तो ये संपून चर और अचर प्रक्रती मेरी प्रक्रती में समा जाती है और जब दुबारा सृष्टी बनती है तो मेरी प्रकृती से संपूर्ण जड़ और चेतन समाब प्रकट हो जाता है इसका रहस्य कोई नहीं जानता कि प्रकृती में प्रकृती कैसे लीन हो सकती है वेद ने भी इशारा किया माया ही जज्य माया माया से माया की उत्पत्ती होती है लेकिन इसका वास्त्वी कर्थ केवल तार्तम वानी में निलता है तार्तम वानी की एक चुपाई है ना इस्वर ना मूल प्रकृति तादिन की कहूं आप अभीती निज लीला अब्रम्हबाल चरित्र जाकी इच्छा मूल प्रकृति यहां से इसका रहिस्य स्पष्टो होता है इसी प्रकार धाम के संदर्व में कि वह कौन सा परमधाम है योगेश्वर स्री कृष्ण जब अक्छर ब्रम्ह के साधर्मे को प्राप्त होते हैं तब वह अपने अभ्याकृत ब्रम्ह के तरफ संकेत करते हैं कि वह धाम जो जीवों की मुक्ती का अखंडस थान है यहां परमधाम का भी प्राएचर अक्छर से परे परमधाम से नहीं है क्योंकि वहां तो कोई जाही नहीं सकता वहां तो एक ही अखंडरस पर ब्रम्ह अपने नाना स्वरूपों में प्रतीत होता है इसी प्रकार योगेश्वर स्रीकृष्ण कहते हैं कि मैंने अपने एक अंश से इस संपून ब्रह्मांड को थाम रखा है वेद का भी कथन है पादोस से सर्वाभूत आनी त्रीपादस से अम्रितम दिवी कि वो अक्षर ब्रह्मतीन पादों में अम्रित भोगता है और उसके एक पाद से स्रिष्टी रचना होती है इसका रहसे भी ब्रह्मवाणी से मिलता है कि अक्षर के एक पल में ऐसे कई कोट इंड उपचे और सबसे महतोपून सबसे महतोपून गीता का पुरुशोत्तम योग जिसमें योगे स्वर्श्री कृष्ण सभी धर्म गरंथों का सार मात्र दोश लोकों में प्रस्तूत करते हैं उत्तम पुरुश कोई और है इसका रहसे स्पष्ट करने का प्रयास तो सब ने किया शंकराचारे ने इसकी व्याख्या की उन्होंने भी लिखा चर क्या है चरहा सरवानी भूतानी चियते यती चरहा जो जिसका चरण होता है अक्षर क्या है न चरती न चियते वाक्षरम जिसका कभी चरण नहीं होता उत्तम पुरुश क्या है उत्कृष्टम हाँ जो सबसे उत्कृष्टम है लेकिन जितने भी बिद्वान है त्रैतवादी बिद्वान छर को केवल शरीर मानते हैं अक्षर को जीव मानते हैं और उत्तम पुरुष को ब्रह्म मानते हैं लेकिन इसका वास्तवी कुत्तर केवल ब्रह्मवानी में है हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है, सो जागी इन घर तो इस प्रकार से गीता के अंदर 50 प्रशनों का संचे किया गया जिनका उत्तर केवल और केवल ब्रह्मवानी से ही दिया जा सकता है उन प्रश्णों का संचे करकर उन्हें ब्रह्मवानी के परिपेक्ष में उत्तर देने का प्रयास किया गया एक लंबा कार्य था बहुत लंबे समय से चिंतन चल रहा था लेकिन जब समय आया धामधनी की महर हुई स्वामे जी का आश्रवाद मिला तो एक मात्र ही थोड़े समय में उसका स्रिजन हो पाया गीता को देखेंगे गीता में ज्यान मिलेगा भक्ती मिलेगी गीता के अंदर कर्म का मार्ग भी मिलेगा तीन प्रकार के विद्वानों ने तीन प्रकार की विचारधारा के लोगों ने अपने अपने हिसाब से गीता का विवेचन किया लेकिन वास्तविक रूप में गीता एक समन्य वादी दृष्टी कौन प्रस्तूत करती है गीता समन्द में वादी है, गीता सर्व कालिक है, गीता सर्व भौमिक है और मेरा ये मानना है कि बिना तार्तम ज्यान के गीता की कोई भी व्याख्या इस संसार में नहीं कर सकता अब अधिक में क्या कहूँ, आप सभी से मेरा निबेदन है, आप इस ग्रंट को पढ़िए इस ग्रंट में आपको अपने प्रियतम अक्षरातीत पर भ्रम्ह के सत्वरूप की सत्ता का एक दृष्टी गोचर होगा की क्या उनकी सत्ता है, उसके अंदर आपको भगते भी मिलेगी, योगे सवर से क्रिष्ण अर्जुन से कहते हैं की मई आसक्त मनाहा, की तू अपना मन मुझ में लगा, मत पर आहा, तू मुझ पर समर्पितो, मत चिताहा, तू अपना चित मुझे दे मै आश्रेहा, की तू मेरा आश्रे ले, सर्वानी धर्मानी परितज्ये मामेकम शर्णम गच, मुझे लगता है, यदि कोई निश्पक्ष भाव से इस ग्रंच को पढ़ेगा, तो उसे गीता के इन रहस्यों का भी पता लगेगा, और तार्तमवानी की महीमा को भी पता चले झाले हैग के पता osoंपू निश्पक्ष भावल को भी तूरे के 20 points को जोद्पक्ष भी पता ऱ्क तूर्पक्ष भीता बाता च्यों का ़ीते हैंznिगयों एwestर्मानी पगभ़ेगा, तो उस्किमा वैभानी ग्यों का जद्रेत से निश्च का उखक्ष भीताले का रहस्च का व